Hello children, welcome back you all. आज हम कक्षा 7 नई दीप मणिका से पाठ नंबर 11 महात्मा बुद्ध के बारे में जानेंगे। आपने महात्मा बुद्ध के बारे में सुना ही होगा कि इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था और इन्होंने महल के ऐशो आराम छोड़कर ये वन में चले गए थे। तो आइए आज हम इसके बारे में पढ़ते हैं, महात्मा बुद्ध के बारे में। इनमें महात्मा बुद्ध में पशु पक्षियों के प्रति बहुत दया थी, मनुष्यों के प्रति भी बहुत दया थी। तो आइए आज इसके बारे में जानते हैं। यहाँ पर हम कुछ नई धातुएं सीखेंगे, अव्यय सीखेंगे और संधि युक्त शब्द भी देखेंगे। तो आइए देखते हैं लेसन पहले, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। पुरा कपिल वस्तु नाम नगरे शुद्धोदनो नाम राजा आसीत। पहले कपिल वस्तु नामक नगर में शुद्धोदन नाम का राजा था। तस्य पुत्रस्य नाम सिद्धार्थ आसीत। उसके पुत्र का नाम सिद्धार्थ था। एकदा एक ऋषि राजभवनम आगच्छत। एक बार एक ऋषि राजभवन में आ गया। अब देखिए यहाँ पे आगच्छत है इसलिए आ गया, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, आगच्छत समझ लेते हैं। शिशुम दृष्ट्वा सह अकथयत, बच्चे को देखकर उसने कहा, दृष्ट्वा बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, दृश्य जमा कत्वा प्रत्यय तो बनेगा दृष्ट्वा। भो राजा, हे राजा, एष बाल नृप भविष्यति, यह बालक राजा बनेगा अथवा सन्यासी भविष्यति या सन्यासी बनेगा। एकदा सिद्धार्थ है नगरस्य सौंदर्यम द्रष्टुम आवांछत। एक बार सिद्धार्थ ने नगर की सुंदरता को देखने के लिए, एक बार सिद्धार्थ नगर की सुंदरता को देखने के लिए चाहा। सिद्धार्थ ने नगर की सुंदरता देखना चाहा। यहाँ पे ये एक नई धातु आई है वांछ। जब हमारी चाहने में आ जाए कोई धातु तो वहाँ पे तुमुन् प्रत्यय का प्रयोग हो जाता है। पितु समीपम गत्वा स अवदत्, पिता के समीप जाकर उसने बोला। एक और बच्चे ध्यान देना, समीपम के योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग, तो यहाँ पे ये जो पितु है ये षष्ठी विभक्ति में प्रयोग किया गया। पिता के समीप जाकर उसने बोला, भो तात अहम नगरम द्रष्टुम इच्छामि, हे पिताश्री मैं नगर को देखना चाहता हूँ। अभी जैसा कि मैंने बताया था, जहाँ पर भी चाहना आ जाए, ये इश धातु है चाहना, यहाँ पे वांछ धातु है, तो इससे पहले तुमुन् प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। ठीक है। कृपया मम यात्राया प्रबंधम कार्य, कृपया मेरी यात्रा का प्रबंध कराइए। पिता अकथयत, पिता ने कहा, गच्छ गच्छ पुत्र, जाओ जाओ पुत्र, ऐसा यात्रा तव शुभाय भवतु, यह यात्रा तुम्हारे लिए शुभ होवे। हम कोई जा रहा होता है तो हम भी बोलते हैं ना हैप्पी जर्नी।
सारथिना सह रथम आरूह सिद्धार्थ नगरम द्रष्टुम प्राचलत। सारथी के साथ रथ पर चढ़कर सिद्धार्थ नगर देखने के लिए चल दिए। यहाँ पे सह के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग। मार्गे सह एकम वृद्धम एकम रुग्णम एकम शवम च अपश्यत। रास्ते में उसने एक बूढ़ा, एक रोगी और एक शव देखा। शव मतलब डेड बॉडी, मरा हुआ शरीर। एतान दृष्ट्वा स सारथी अपृच्छत। ये देखकर उसने सारथी से पूछा, एते के, ये सब कौन है? कथम एतेषाम इयं विकृता अवस्था, इन सब की ऐसी बिगड़ी हुई अवस्था कैसे हो गई? नेक्स्ट पेज पे आइए। सारथी अवदत, सारथी बोला, एष वृद्ध नरः अस्ति, यह बूढ़ा मनुष्य है, स तु रुग्ण है, वह तो बीमार है। वृद्धावस्था तो सर्वेषाम एव भवति, वृद्धावस्था में तो सभी का, सभी सभी ऐसे ही होता है, सभी को ऐसा ही होता है। जनाः वृद्धावस्थां प्राप्य अथवा रुग्णाः भूत्वा संसारं त्यजन्ति। लोग वृद्धावस्था को प्राप्त करके या बीमार होकर संसार को छोड़ देते हैं। तदा ते मृताः भवन्ति, तब वे मृत्यु को प्राप्त होते हैं। मृत्यु पश्चात ते शवरूपेण तिष्ठन्ति, मृत्यु के पश्चात वे शव रूप में रहते हैं। निस्संशय विश्वस्य सर्वे जनाः इमां दशां द्रक्ष्यन्ति शरीरं त्यक्ष्यन्ति च। यानी कि निस्संशय यानी कि बिना शंका के विश्व के सभी लोग इस दशा को देखेंगे और शरीर को त्याग देंगे और शरीर को त्याग देंगे। ऐसा कोई कोई व्यक्ति सोचता है। बहुत कम लोग हैं जो जीते जी मरते हैं, यानी कि जो समाधि लगाते हैं, जो ज्ञान प्राप्त करते हैं। कहने को तो हम सब जाग रहे हैं, लेकिन हम सब सोए हुए हैं। ठीक है, तो इन्होंने जीते जी, महात्मा बुद्ध ने जीते जी जान लिया था, यानी कि कि भाई इस तरह से सब बीमार होंगे तो ये महल को छोड़कर, अपने ऐश्वर्याम छोड़कर इन्होंने परमपिता परमेश्वर को प्राप्त किया। तस्य इदम उत्तरम श्रुत्वा विचलित भूत्वा सिद्धार्थ अचिंत्यत। इसके इस उत्तर को सुनकर, उसके इस उत्तर को सुनकर विचलित होकर सिद्धार्थ ने सोचा, अस्मिन् संसारे जनाः मृत्योः सत्यं ज्ञात्वा अपि संसारं प्रति मोहं न त्यजन्ति। इस संसार में लोग मृत्यु के सत्य को जानकर भी संसार के प्रति मोह को नहीं त्यागते। ऐसा है ना, देखो सभी को संसार के प्रति मोह होता है, हम हैं तुम हैं, सभी को, सभी चाहते हैं कि हमें संसार में सुख मिले और हमें दुख भी मिलता है तो भी हमारा जो आकर्षण है वो संसार की ओर ही रहता है, ठीक है ना। तो हम उस चीज़ को त्यागते नहीं है। तो यहाँ पे वो यही बात कर रहा है। एतत् विचिन्त्य स राज प्रसादम प्रति अगच्छत। ऐसा विचार करके उसने राजमहल की, वह राजमहल की ओर गया। विचिन्त्य वी उपसर्ग चिंत धातु ल्यप प्रत्यय।
रात्रौ स राजभवनम परित्यज्य वनम अगच्छत। रात्रि में उसने राजभवन को छोड़कर, रात्रि में वह राजभवन छोड़कर वन की ओर चला गया। वन चला गया, की ओर नहीं है, सॉरी। परित्यज्य, परि उपसर्ग हो गया, त्यज धातु हो गई और प्रत्यय हो गया, या शेष बचा। तत्र तपसा ज्ञानम लब्ध्वा स महात्मा बुद्ध इति नामना प्रख्यात अभवत्। वहाँ तपस्या को, तप, तपस्या से ज्ञान को प्राप्त करके वह महात्मा बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ। प्रख्यात मीन्स प्रसिद्ध, फेमस। स विश्वस्य कल्याणाय जनेभ्य अहिंसा धर्मस्य उपदेशम अयच्छत। उसने विश्व के कल्याण के लिए लोगों को अहिंसा के धर्म का उपदेश दिया। तो ये आपका चैप्टर था। यहाँ कल्याणाय में चतुर्थी विभक्ति, जनेभ्य में भी चतुर्थी विभक्ति। तो ये इसके वर्ड मीनिंग है। तो आइए देख लेते हैं जल्दी जल्दी वर्ड मीनिंग। ऋषि, मुनि, शिशुम, बच्चे को, संन्यासी, वैरागी, आवांछित चाहता था, तात, प्रिय या पिता, शुभाय भले के लिए, आरूह चढ़कर, प्राचलत चल दिया। चल दिया कौन? वह, क्योंकि ये एक वचन है। विकृता बिगड़ी हुई, सारथी रथ चलाने वाला, रुग्ण है रोगी, निसंशय बिना शंका के, लब्धवा प्राप्त करके, नामना नाम से प्रख्यात है प्रसिद्ध, अहिंसा किसी को ना माना। बच्चों अगर आपको वर्ड मीनिंग आते होंगे तो आप बहुत इजीली अपना अनुवाद कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो मैंने चीज़ें बताई हैं कि इसमें कौन सा प्रत्यय है, समीप के योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग, ये भी। और आप जितना अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि मेरा भी पढ़ाने का मकसद यही है कि आपको ट्यूशन पे ना जाना पड़े और आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनके भी पैसे खर्च ना हों, ठीक है ना। तो आइए इसमें नई धातुएं देखते हैं। वांछ, चाहना, त्यज, छोड़ना। नए अव्यय कौन से हैं? पूरा प्राचीन समय में, पश्चात, बाद में, कथम, कैसे, एकदा, एक बार। संधि युक्त शब्द कौन से हैं? वृद्धावस्था, वृद्ध जमा अवस्था, और सिद्धार्थ है सिद्ध जमा अर्थ है। तो यहाँ पे आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ। तो मैं फिर एक बार यही कहूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि सभी लोग इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें। Thank you children, take care, bye bye.